घर में और आसपास ज़रा ध्यान से देखें और बताइए आपको किस प्रकार के यंत्र दिखाई देते हैं। Vacuum cleaner, table fan, mixie, refrigerator, hand drill. छुरियाँ तथा कैंचियों के बारे में हम क्या कह सकेंगे? ये भी हमारे घर में पाए जाने वाले यंत्र ही हैं। कुछ यंत्रों के भाग हिलने वाले होते हैं और कुछ यंत्रों में इस प्रकार के पुर्जे नहीं होते हैं। कुछ बिजली पर चलते हैं तो कुछ यंत्र बिजली पर नहीं चलते। लेकिन इन सभी यंत्रों का एक ही काम है और वो काम है हमारे घरेलू कामों को आसान बनाना। हमारी मांसपेशियाँ अनेक प्रकार के काम करती हैं। हर रोज़ हमारी पेशियाँ हमारे लिए ढकेलना और खींचना ये सारे काम करती रहती हैं। फिर भी ऐसे अनेक काम होते हैं जिन्हें पेशियों से अधिक बल की आवश्यकता होती है। क्या आपने कभी सुपारी को हाथों से तोड़ने का प्रयत्न किया है? या लकड़ी में फंसी कील सिर्फ उंगलियों से खींचकर निकालने का प्रयत्न किया है? कितनी भी कोशिश करें, ये मुमकिन नहीं। इसीलिए हमें हथौड़े की या फिर जमूरे की ज़रूरत पड़ती है। हम मोटर का पहिया हाथों से उठा सकते हैं, लेकिन पूरी मोटर उठाने के लिए हमें जैक लगाना ही पड़ता है। हम जब भी यंत्रों के बारे में सोचते हैं, तब हमारे सामने जनरेटर, क्रेन, ट्रैक्स और पावर टूल जैसे भारी भरकम यंत्र ही आते हैं। इन सभी यंत्रों को काम करने के लिए मोटर की आवश्यकता होती है, लेकिन कुछ मशीनें या यंत्र ऐसे भी होते हैं जिन्हें चलाने के लिए मोटर की आवश्यकता नहीं होती, जैसे कैंची या छोटे हथौड़े और पकड़ इत्यादि। वे यंत्र हम अकेले ही सहजता से चला सकते हैं। इन्हें सरल यंत्र कहते हैं। अन्य सभी यंत्रों के समान ही ये यंत्र लोगों की सहायता करते हैं। इनके एक तथा दो ही भाग होते हैं और इन्हें इस्तेमाल करना भी आसान होता है। यंत्रों के कारण बल की शक्ति बढ़ती है। यंत्रों के कारण हम कम बल का प्रयोग कर पाते हैं। सरौता, पकड़, जैक आदि सभी यंत्रों के प्रकार हैं। इन्हें यंत्र मानना शायद हमारे लिए कठिन हो, लेकिन प्रत्येक यंत्र हमारे द्वारा लगाए गए छोटे बल की ताकत को बढ़ाकर हमारा काम पूरा करने में मदद करते हैं। हम ऐसा कह सकते हैं कि यंत्र वे हैं जो कार्य करने में हमारी मदद करते हैं।
हम कार्य ये शब्द खास अर्थ में इस्तेमाल कर रहे हैं। जब हम वस्तुओं को हिलाते हैं तब हम कार्य करते हैं, जैसे कि गेंद फेंकना अथवा ये पुस्तक हिलाना। तेजस किताब पढ़ रहा है। उसका पढ़ना खत्म होने के बाद वह किताब को रैक पर रखता है, अर्थात उसने किताब पर कार्य किया है। यदि वह किताब रैक के ऊपर वाले दर्जे में रखता है तब उसने उसी किताब पर ज़्यादा कार्य किया है, ऐसा हम कह सकते हैं। उसे किताब को ऊपर वाले दराज में रखने के लिए उतना ही बल लगा, लेकिन वह अधिक दूरी के लिए था। कार्य के दो भाग हैं, कितना बल आवश्यक है और दूसरा भाग है कितनी दूरी तक बल इस्तेमाल किया गया है, अर्थात अंतर। कार्य की व्याख्या हम इस प्रकार कर सकते हैं। बल लगाने से होने वाली वस्तु का विस्थापन। सफाई कर्मी झाड़ू से रास्ता साफ करता है। झाड़ू का ऊपरी हिस्सा आगे पीछे होता है, लेकिन झाड़ू ज़्यादा दूर जाता है। सफाई कर्मी झाड़ू की मूठ पर बल लगाता है, इस कारण झाड़ू अधिक दूरी तय कर पाता है। लकड़ी के तख्ते से कील निकालने के लिए हम इस पकड़ और हथौड़े का इस्तेमाल करते हैं। हम हथौड़े की मूठ पर थोड़े से बल का प्रयोग करते हैं। यही बल जहाँ पर कील और हथौड़ा एक दूसरे के साथ जकड़े हुए होते हैं, वहाँ पर कई गुना बढ़ जाता है, जिसके कारण कम बल लगाकर भी कील निकालने में हमें आसानी होती है। एक कहावत है, यदि कुछ नहीं किया तो कुछ नहीं मिलता। इस जगत में मुफ्त में कुछ नहीं मिलता। शायद अन्य मामलों में ये बात सच न भी हो, लेकिन यंत्र के मामले में ये बात सच है। अधिक बल के रूप में चुकाई गई कीमत अधिक दूरी को पार करती है। यंत्रों द्वारा अधिक बल लगाने से दूरी भी सरलता से बढ़ती है। ये हथौड़ा ये कील खींचकर निकालने के लिए इस्तेमाल होने वाला उपयुक्त यंत्र है। मूठ पर कम मात्रा में लगाया गया बल पकड़ पर जो बल है उसे कई गुना बढ़ा देता है। छह प्रकार के सरल यंत्र हैं: ढालू तल, पचड़ या खपची, स्क्रू, उत्तोलक, पहिया, घिरनी। वैसे तो भौतिकविदों के अनुसार यंत्रों में सिर्फ दो ही प्रकार के सिद्धांत होते हैं, उत्तोलक और ढालू तल। पच्चड़ और स्क्रू ढालू तल के सिद्धांत पर ही काम करते हैं। पुली, चक्र और धुरी ये उत्तोलक के उदाहरण हैं।
जब हम सरल यंत्र के तत्व समझ जाते हैं, तब जटिल यंत्रों के तत्वों को समझना, उनकी रचना को समझना हमारे लिए आसान हो जाता है। सारांश, सभी प्रकार के यंत्रों के कारण हमारे काम आसान हो जाते हैं। यंत्र हमें काम करने के लिए मदद करते हैं। कार्य अर्थात बल के कारण होने वाला विस्थापन है। सरल यंत्र में एक या दो भाग होते हैं और इस्तेमाल करने में ये आसान होते हैं। अब हम बारी-बारी से इन छह प्रकार के यंत्रों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे।